Guys welcome back to Vikram tutorial Bihar board के नेक्स्ट सेशन में आप सभी का स्वागत करते हैं। हम लेके आए हैं chemistry क्लास ट्वेल्व 2021 के एनुअल के सारे सत्तर नंबर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, और ये सारे क्वेश्चन को आपको देखने के बाद आपका रिजल्ट होना एकदम निश्चित है। ठीक है, तो इस वीडियो को बढ़िया से देखिए और एकदम जो भी टफ लगे, जो भी इंपॉर्टेंट लगे, जो आपको आ, क्या बोलते हैं, अगर आपके दिमाग में ना घुसे, आप कमेंट करके मुझे बताइए। तो क्वेश्चन को हम लोग शुरू करते हैं। आपको सत्तर क्वेश्चन रहेगा, लेकिन किन्हीं पैंतीस प्रश्नों का ही उत्तर देना है, तो एकदम बहुत ही ईजी हो जाता है और आप आसानी से दे पाएंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं वीडियो को। क्वेश्चन नंबर एक आप देख पा रहे हैं, निम्नांकित अभिक्रिया का प्रमुख प्रतिफल है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। अब इस ये सब बी नंबर कैसे हो जाएगा, तो ये आप लोग जानना चाहते हैं तो आप लोग अधिक से अधिक कमेंट कीजिए और बताइए कौन सा टॉपिक आपको टफ लगता है, हम उस पर वीडियो बना करके आप लोग को हम देंगे। ठीक है, ताकि आप एग्जाम एग्जाम में बेहतर कर पाएंगे। क्वेश्चन नंबर दो, निम्नलिखित में कौन कृत्रिम मीठा अभिकर्ता है? तो सैकेरिन, अस्पार्टेम, सोडियम साइक्लोमेट, तो इसका आंसर होगा इनमें से सभी। और सैकेरिन, अस्पार्टेम तो आप सुने भी होंगे शायद। तो आगे बढ़ते हैं, और जब दो ऑप्शन आपका हो रहा है तो तीसरा ऑप्शन अगर नहीं भी जानते हैं तो आप जान लीजिए कि दो ऑप्शन तो दोनों में टिक नहीं करेंगे, तो इसलिए इनमें से सभी आंसर हो जाएगा। थोड़ा सा क्या करना है, थोड़ा सा बुद्धि भी यूज करना है। क्वेश्चन नंबर तीन, इनमें से कौन सा प्राकृतिक बहुलक है? तो कौन सा? तो प्रोटीन, नायलॉन सिक्स, बुना एस, टेरिलीन, ये सभी क्या होते हैं? सभी कृत्रिम बहुलक होते हैं, यानी जिसको संश्लेषित बहुलक कहते हैं। और सारी चीज़ों का हम वीडियो भी अगर लेके बोलिएगा, आप लोग ज़्यादा ज़्यादा कमेंट कीजिएगा तो मैं निश्चित रूप से अलग अलग टॉपिक का भी वीडियो लेके आऊँगा। क्वेश्चन नंबर चार, हेक्सा एमाइन प्लेटिनम फोर क्लोराइड का सही सूत्र है। तो इसका सही सूत्र जानने के लिए आप लोग विक्रम ट्यूटोरियल के कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का आईयूपीएसी नेम वाला आप वीडियो देखिए। हम वहाँ पे इंग्लिश वर्जन में भी और हिंदी वर्जन दोनों में ही हम हम वीडियो को बनाए हैं, तो देखिएगा आपको समझ में आ जाएगा। इसका ऑप्शन नंबर ए होगा, आप यहाँ सीख जाइएगा वहाँ पे, तो आपका ऑप्शन नंबर ए आप आराम से टिक कर पाएंगे। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में कौन अक्रिस्टलीय ठोस का उदाहरण है? अगर हमारा जो पिछला वीडियो आप देखे होंगे, दो वीडियो हम लगातार हम डाले हैं उन्नीस बीस का, उस वीडियो को देखिएगा तो आप आसानी से ये कर पाते, सी नंबर इसका आंसर हो जाता। तो आप लोग देख लीजिएगा, पूरा वीडियो को देखिए, ईमानदारी पूर्वक देखिए और मेहनत कीजिए, निश्चित रूप से आपका हर एक क्वेश्चन आपका आसानी से टैकल हो जाएगा। और जो जो टैकल नहीं हो पाता है आपसे, वो आप नीचे में कमेंट करके मुझे रखिए, मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा और जबरदस्त बनाऊंगा ताकि आपका सीधे भेजे में पहुंच जाए। क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्न में से कौन अनुसंख्य गुणधर्म है?
अगर आप थोड़ा सा भी अगर ध्यान दें, अनुसंगिक गुणधर्म को ही कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज कहते हैं। तो कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज में आएगा परासरण दाब। चार तरह के कोलिगेटिव गुण होते हैं, याद रखिएगा, तो आप आसानी से टिक कर पाएंगे। तो कोई जरूरी नहीं है कि हर ऑप्शन में परासरण दाब ही रहे, ठीक है। एक मोल A L three plus को ए एल में अपचयन के लिए कितनी आवेश की आवश्यकता होगी? तो ये आप लोग कमेंट करके मुझे बताइएगा कि ए बी सी डी में कौन सा आंसर होगा। जैसे यहाँ पे टिक किया हुआ ए नंबर, लेकिन क्या आप ए नंबर कहेंगे? आप लोग कमेंट करके मुझे बताइएगा। इसको बनाइएगा और नहीं जानते होंगे आप कमेंट कीजिएगा, मैं आपको बताने बनाने भी सिखा दूंगा। क्वेश्चन नंबर एट, अनुचुंबकत्व, जिसको हम लोग कहते हैं पारामैग्नेटिक। तो पारामैग्नेटिक कौन होगा? तो होगा आपका ओ टू। आंसर हो जाएगा बी। और इसके लिए भी हम एक ट्रिक बना देंगे आप लोग के लिए अगर बोलिएगा तो। Question number nine, methyl amine को बनाया जा सकता है, तो आंसर होगा हॉफमैन ब्रोमाइड अभिक्रिया द्वारा। किसे बनाता? ऊर्जा अभिक्रिया द्वारा नहीं बना सकते, ऊर्जा अभिक्रिया से बनता है एन आपका एल्केन। फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया से बनता है आपका, आ, आपका बनता है टॉल्विन और बनता है एसिटोफिनोन। तो ये तो होगा नहीं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस, कॉपर पायराइड का सूत्र है। बार बार ये पूछे जाता है एग्जाम में, तो इसका आंसर होगा C U F E S two, option number B. Question number ग्यारह, ध्यान दीजिएगा, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में देखने को मिल भी सकता है, तो ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, लगभग तिगुना। कैसे होगा, अगर इसके बारे में भी आप जानना चाहते हैं कि कैसे तिगुना होगा, कैसे आप निकाल लेते हैं हिमांग अवनमन किसका ज्यादा होगा क्या होगा, तो आप लोग कमेंट करके मुझे बताइए। आंसर अभी फिलहाल ऑप्शन नंबर सी होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ज्विटर आयन बनाने में कौन समर्थ है? तो इसका आंसर होगा D N H two C H two C W H. Actually zwitter ion जो बनाता है वो होता है एमिनो अम्ल, और एमिनो अम्ल में एमिन और अम्ल दोनों होता है, और ऑप्शन नंबर आपका डी में ही एमिन भी है और अम्ल भी है, तो याद रखिएगा डी नंबर इसका ऑप्शन होगा। आसानी से आप अगर थोड़ा जानेंगे, इसके बारे में समझेंगे, तो आप आसानी से टिक भी कर पाएंगे, और टिक करना कोई बड़ी चीज नहीं है। आप सबसे पहले हंड्रेड परसेंट जो जो जानेंगे क्वेश्चन का आंसर वही आप सबसे पहले टिक कीजिएगा, मतलब रेक्टेंगल मतलब क्या बोलते हैं, सर्किल कीजिएगा, और जो नहीं जानेंगे उसमें दिमाग जरूर यूज कीजिएगा, आपका आंसर जरूर होगा होगा। क्वेश्चन नंबर तेरह, परगलन विधि में धातु के ऑक्साइड के अपचयन में प्रयुक्त होता है। इसका आंसर होगा बी सी, कार्बन के से धातु के ऑक्साइड का अपचयन होता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह, एक शून्य कोटि अभिक्रिया A plus B equal to C के लिए दर क्या होगा? तो शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए दर जो होगा वो होगा सांद्रता का जो पावर होगा वो जीरो जीरो होगा, तो एक ऑप्शन नंबर ए में ही ऐसा दिख पा रहा है, यानी इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। पंद्रह नंबर अभिक्रिया जो आप देख दिख पा रहे हैं ये है आपका फिटिग अभिक्रिया, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट इसका आंसर होगा। लेकिन अगर इसमें अगर यही रिंग दिखता और सी I three x भी दिखता तो हो जाता ऊर्ज फिटिग अभिक्रिया, ऑप्शन नंबर सी होता। और अगर एलिफेटिक रहता, सी जैसे रहता R X plus two N A, तो उसका आंसर होता ऊर्जा अभिक्रिया, और कोल्ब अभिक्रिया अलग चीज होता है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर सोलह, फिनॉल को सेलिसिल्डिहाइड में निम्नलिखित में किस अभिक्रिया द्वारा परिवर्तित किया जाता है? तो इसका आंसर होगा रीमर टीमन अभिक्रिया। अगर थोड़ा सा अगर फुल ध्यान दिए होंगे और अच्छे तरह से केमिस्ट्री को पढ़ते होंगे तो निश्चित रूप से ये सारे क्वेश्चन आपको हलवा लगेगा, मतलब बहुत ही ईजी लगेगा। तो इसका आंसर होगा रीमर टीमन और कॉल्ब अभिक्रिया से बनता है सैलिसाइलिक अम्ल, और एटाड अभिक्रिया से बनता है टॉलविन, ठीक है, सॉरी टॉलविन से बनता है बेंजल्डिहाइड, और कैनिजारो अभिक्रिया से बनता है आपका मिथाइल अल्कोहल, मिथाइल अल्कोहल बनता है, और भी बहुत सारी चीजें बनता है, याद रखिएगा। सत्रह नंबर, प्राथमिक एमीन की पहचान किसके द्वारा की जाती है? तो इसका आंसर होगा B C S C L three plus K O H. याद रखिएगा ये वाला होगा, सी नंबर बिल्कुल ही गलत होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अठारह, एस्कॉर्बिक के जगह एस्कॉर्बिन लिखा गया, कोई बात नहीं है, एस्कॉर्बिक अम्ल है तो विटामिन, क्योंकि विटामिन सी का ही रसायन नाम एस्कॉर्बिक अम्ल होता है, तो इसलिए याद रखिएगा विटामिन इसका आंसर होगा। वह पदार्थ जो शरीर के ताप को कम करता है क्या कहलाता है? तो शरीर के ताप को कम करता है वो होता है ज्वरनाशी। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। पीड़ाहारी यानी दर्द को कम करता है, प्रतिजैविक जीवाणुओं का नाश करता है, जो हार्मफुल जो जीवाणु होते हैं, बैक्टीरिया होते हैं, उसको नाश करता है। रावा में जब इलेक्ट्रॉन ऋणायन द्वारा खाली स्थान में पकड़ लिया जाता है तब कौन सा दोष पैदा होता है? तो इसको कहते हैं एफ सेंटर, ठीक है, क्या होता है? F centre. Schottky दोष में क्या होता है? पूरी तरह से आयन ही गायब हो जाता है। फ्रैंकेल दोष में क्या होता है? इंटरस्टिशियल साइट यानी अंतराकाशी कोश में जगह ले लेता है। एफ सेंटर में ऋणायन द्वारा खाली स्थान पकड़ लिया जाता है, उसको एफ सेंटर कहते हैं। C A N O three whole twice में वान टॉप गुणक होता है, तो वान टॉप गुणक पर हम एक वीडियो बना देंगे आप लोग के लिए। अभी फिलहाल इसका आंसर सी होगा, क्वेश्चन नंबर इक्कीस का आंसर होगा। कैसे होगा? सी ए का प्लस प्लस होगा और एन ओ थ्री का टूटेगा two N O three minus दो, एगो इसका फिर फॉर्मूला फॉर्मूला होता है डिसोसिएशन के पहले और डिसोसिएशन के बाद, ये सभी फॉर्मूला होता है जो याद करवा देंगे आप लोग को, हम वीडियो के थ्रू आप लोग को बढ़िया समझा देंगे। कैल्शियम फॉर्मेट के शुष्क आसवन से प्राप्त होता है, तो कैल्शियम फॉर्मेट के शुष्क आसवन से प्राप्त होता है फॉर्मेल्डिहाइड, और कैल्शियम एसीटेट के शुष्क स्रवन से प्राप्त होगा acetaldehyde, option number D. But यहाँ पे सॉरी कैल्शियम एसीटेट के शुष्क स्रवन से प्राप्त होगा आपका एसीटोन, जो कि यहाँ पे ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है। और कैल्शियम फॉर्मेट और कैल्शियम एसीटेट के शुष्क स्रवन से प्राप्त होता वो होता आपका एसीटल्डिहाइड, जो ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है। क्वेश्चन नंबर तेईस, ए बी सी तत्वों का मानक अपचयन विभव का मान इतना दिया हुआ है, इनकी अपचयन शक्ति का क्रम होगा। तो क्रम देखिए याद रखिए, जितना माइनस होगा उतना उसका पावर ज्यादा होगा। तो माइनस में आपका दिख रहा है पहले बी का सबसे ज्यादा माइनस में दिख रहा है, तो बी होगा सबसे बड़ा, उसके बाद सी होगा, उसके बाद और ए होगा सबसे, इसलिए ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस, इंजाइम क्या है? तो इंजाइम एक प्रकार का प्रोटीन होता है, आंसर नंबर सी। सल्फाइड अयस्क का सांद्रण आप लोग पढ़े होंगे, फैन उत्प्लावन विधि। टिंडल प्रभाव यानी सल्फाइड अयस्क का जितना भी होगा ना सब होगा फैन उत्प्लावन विधि से सांद्रण।
और भर्जन द्वारा इसका जो होता है ऑक्साइड से परिवर्तित करते हैं, इसमें ऑक्साइड में परिवर्तित। टिंडल प्रभाव पाया जाता है तो वो होगा सॉल में, जिसको हम लोग कोलाइड कहते हैं। कोलाइड क्या ये गुण होता है, तो ये टिंडल प्रभाव उसके अंदर में पाया जाता है। एल्कीन देखिए अभी पढ़ रहे थे, एल्किल के एल्कीन लिखा लिखा गया एल्कीन, बट एल्किल हेलाइड होगा, ठीक है। एल्किल हेलाइड एवं सोडियम धातु के बीच अभिक्रिया क्या कहलाती है, तो ऊर्जा अभिक्रिया कहलाती है। आंसर नंबर ए होगा, अभी जस्ट ऊपर में ही बात किए थे। अब है क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का जो ऑक्सीकरण संख्या जानने के लिए आप हमारे चैनल में oxidation state of centre coordination compound जैसे ही कीजिएगा बाय Vikram Tutorial BD, तो हम बेहतरीन ढंग से ऑक्सीकरण संख्या निकालने के लिए सिखा दिए, वहां पे देख लीजिएगा। इसका आंसर होगा बी, यानी plus three. Question number उनतीस, क्वेश्चन नंबर उनतीस में देख रहे हैं ये आपका दिख रहा है, मैं डैश डैश में उत्पाद है, तो उत्पाद क्या देखिए ये जो दिख रहा है अभिक्रिया वाला में, ये आपका है आ, आ, क्या बोलता है ग्लूकोज, ये ग्लूकोज का सूत्र है, लेकिन ये लिखा हुआ है स्ट्रक्चर के टर्म में, तो ये एच आई जैसे रिएक्शन करता है तो बनता है नॉर्मल हेक्सेन, यानी ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये भी याद रखिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी, निम्न में से किसमें पी पाई डी बाई बंधन है, तो नाइट्रोजन, बोरॉन और कार्बन, ये सभी छोटे छोटे जो यानी उसका परमाणु संख्या कम होता है और ये इसके अंदर में डी ऑर्बिटल नहीं होता है, इसके कारण से इसमें पी पाई डी पाई बंधन नहीं बना पाता, इसलिए आंसर होगा S O three two minus. वर्ग सोलह तत्व कहलाते हैं, तो वर्ग सोलह तत्व कहलाते हैं कैल्कोजन, और वर्ग सत्रह के तत्व कहलाते हैं हेलोजन, और डी ब्लॉक के तत्व कहलाते हैं संक्रमण, और अठारह ब्लॉक अठारह ग्रुप के तत्व कहलाते हैं उत्कृष्ट गैस। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, प्रथम संक्रमण श्रेणी में उच्चतम ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करने वाला तत्व है, तो प्रथम संक्रमण श्रेणी में उच्चतम ऑक्सीकरण अवस्था होता है मैंगनीज का, जो प्लस सात होता है, बाकी किसी का भी प्लस सात नहीं होता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन थर्टी थ्री, निम्न में से किस तत्व में फोर एफ ऊर्जा स्तर क्रमिक रूप से भरता है, तो लेंथेनाइड का। और इसी क्वेश्चन में पूछ दे किस तत्व में फाइव एफ ऊर्जा स्तर क्रमिक रूप से भरता है, तो होता है एक्टिनाइड का। बाकी दो ऑप्शन तो होगा ही नहीं, ये सब फालतू दिया हुआ है, ठीक है। Question number thirty four, K three ये वाला दिया उपसह संयोजन संख्या, और कल पिछले क्लास पिछले वीडियो में आप लोग देखे होंगे उपसह संयोजन संख्या इसका आंसर था सिक्स, और यही क्वेश्चन हूबहू भी था उसके अंदर में। और नहीं जानते हो निकालने के लिए तो आप वीडियो में देखिए, आप कर दीजिए coordination number by Vikram tutorial BD, तो आपको तुरंत ये वीडियो आपको मिल जाएगा और एकदम बेहतरीन ढंग से वहां बताए हुए हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, किसी सेल अभिक्रिया की साम्यावस्था पर सेल का विद्युत वाहक बल क्या होता है, तो जीरो, याद रखिए साम्यावस्था पर जीरो होता है, और बाकी के लिए भी आप हम इसमें वीडियो बना देंगे। रासायनिक अधिशोषण में कितनी परतें होती है, तो रासायनिक अधिशोषण में एक परतें होती है, जबकि भौतिक अधिशोषण में बहुत अनेक परतें होती है, यानी ऑप्शन नंबर सी होता है अगर भौतिक अधिशोषण पूछा जाता है। बेकेलाइट फिनॉल में से किसके साथ अभिक्रिया द्वारा प्राप्त होता है, तो इसका आंसर होगा फॉर्मेल्डिहाइड। फॉर्मेल्डिहाइड फिनॉल को कहलाता है बेकेलाइट, इससे बनता है बेकेलाइट बहुलक। उपसा संयोजक यौगिक में निकल का ऑक्सीकरण, अभी ऑक्सीकरण अवस्था के लिए जस्ट बोले हैं, तो इसका जो ऑक्सीकरण अवस्था हो जाएगा वो हो जाएगा जीरो। कैसे होगा तो आप लोग वीडियो में देखिए जा करके।
तो आगे बढ़ता है, कौन अत्यधिक क्षारीय है, तो इसका आंसर होगा डी, जो बिल्कुल ही ए नंबर जो टिक किया हुआ वो बिल्कुल गलत है, ये नहीं होगा, ठीक है। और अगर डाउट लगता है तो आप लोग कमेंट करके नीचे में बताइए मुझे क्या इसका आंसर होना चाहिए, आप बताइए। क्वेश्चन नंबर चालीस, मोनोहाइड्रिक अल्कोहल का सामान्य सूत्र है, तो इसका मोनोहाइड्रिक अल्कोहल का ऑप्शन नंबर ए होगा। और अगर आप ध्यानपूर्वक इतना सामान्य सूत्र ये सब पढ़े होंगे तो आसानी से बता पाएंगे। दूध निम्नलिखित में किसका उदाहरण है, तो दूध निम्नलिखित में पायस का उदाहरण है। बायस, पायस के जगह जो है आपका कभी कभी इमल्सन लिखा रहेगा, तो इमल्सन को ही पायस कहते हैं, अंग्रेजी वर्ड है वो। तो इसका आंसर होगा सोल, तो बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। गैलेना किसका अयस्क है, तो गैलेना होता है लेड का, यानी पीबी का आंसर हो जाएगा ये। अभिक्रिया C I three C N को जैसे एच थ्री ओ प्लस में जैसे हाइड्रोलिसिस करते हैं तो बन जाता C I three C double O H. अगर थोड़ा सा अभिक्रिया पर ध्यान दिए होंगे तो ये सब रिएक्शन आसानी से कर लेंगे। निम्न में कौन सा बंधन सबसे ज्यादा प्रबल होता है, तो इसका आंसर होगा ए नंबर एफ एफ बंधन, जो कि आंसर दे दिया है सी एल सी एल, जो बिल्कुल ही गलत है। अगर गलत नहीं है तो आप लोग कमेंट करके मुझे बताइए कि क्यों एफ एफ नहीं होगा और सी एल सी एल होगा। विटामिन ए कहलाता तो विटामिन ए कहलाता रेटिनॉल, विटामिन बी वन कहलाता थायमिन। आप सारा जितना भी विटामिन का रासायनिक नाम है आप लोग याद कर लीजिएगा, ठीक है। विटामिन डी का कैल्सीफेरॉल, विटामिन सी का एस्कॉर्बिक अम्ल, विटामिन ई का टोकोफेरॉल, ये सभी जानना होगा। हमेशा स्वतंत्र अवस्था में पाया जाने वाला धातु है, तो याद रखिएगा सोना और चांदी। तो चांदी तो सोना भी दिया, चांदी जब दोनों दिया रहे तो सोना एकदम याद रखिएगा ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, जल्दी जल्दी हमको करना, बहुत ज्यादा टाइम भी लग रहा है, स्पीड में कर रहे हैं फिर भी। लोहे का जंग लगने से रोकने का सबसे अच्छा तरीका है, इनमें से कोई नहीं। देखिए लोहे को जंग से बचाने के लिए हम पेंट कर सकते हैं, जस्तीकरण कर सकते हैं, ये सभी चीजें पेंट ग्रीज कर लगाकर कर सकते हैं, लेकिन इसमें कुछ भी ऐसा नहीं दिया तो इसलिए इनमें से कोई नहीं होगा। कंफ्यूज मत कीजिएगा वहां पे। और ये नहीं भी अगर नहीं जानते होंगे तो दूसरा सत्तर क्वेश्चन है, पैंतीस क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है, तो ये भी ध्यान रखिएगा। और वीडियो को पूरा देखिएगा, ध्यानपूर्वक देखिएगा, ये नहीं कि बीच में ही स्किप कर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, इथॉक्सी इथेन कौन है, तो इसका आंसर होगा सी। अगर थोड़ा सा ध्यान दोगे पहला होगा आपका क्या नाम होगा, पहला होगा आपका आपका क्या होगा, मिथॉक्सी इथेन होगा, दूसरा होगा मिथॉक्सी मीथेन होगा, और तीसरा मिथॉक्सी इथॉक्सी इथेन होगा। निम्न में से किसमें मैग्नीशियम है, तो क्लोरोफिल में मैग्नीशियम पाया जाता है, याद रखिएगा। और विटामिन बी बारह में कोबाल्ट पाया जाता है, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। और हीमोसाइनिन ये सब जितना भी होता है उसके अंदर में एफ ही होता है, वो भी ध्यान रखिएगा। बेरवादार ठोस का उदाहरण है, बेरवादार ठोस अगर आप लोग देखे होंगे तो आप लोग ध्यान दिए होंगे, रबड़ इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि इसमें हम लगातार वीडियो में बताए भी हैं। अभिक्रिया C two H five B R के अल्कोहलिक के एच का उत्पाद क्या होगा, तो C H two double bond C H two पहला ऑप्शन होगा इसका। और ये बता एक्वस क्यू एच रहता तो इसका आंसर होता option number B. Photography play film plate में किसका आवश्यक घटक होता है, सिल्वर ब्रोमाइड का। और जब अगर कृत्रिम वर्षा पूछे तो सिल्वर आयोडाइड का, याद रखिएगा।
किस कोटि का अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक का इकाई समान होती है? तो शून्य कोटि अभिक्रिया, अगर थोड़ा सा भी ध्यान दिए होंगे तो ये सब आंसर अपना अपने आप हो जाएगा। चौवन नंबर, निम्न में से किसमें अल्डोल संघनन, तो अल्डोल संघनन के लिए भी पिछले वीडियो में हम बता चुके थे, इसका आंसर होगा एसिटल्डिहाइड, एल्डोल संघनन देता है, यानी डी नंबर इसका करेक्ट आंसर होगा। क्लोरीन अमोनिया की अधिकता से अभिक्रिया करके क्या बनाता है? तो इसका आंसर होगा C N two plus N H four C L. और जब क्लोरीन अधिकता रहेगा, अमोनिया अधिकता क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करता है, तो ध्यान रखिएगा उसका आंसर होता है N C L three plus S C L, जो कि ऑप्शन में भी नहीं है। कौन ताप द्वारा प्रभावित नहीं होता है? तो याद रखिएगा मोललता ताप द्वारा प्रभावित नहीं होता, बाकी मोलर, नॉर्मलता, मोलरता, परमलता सभी ताप द्वारा प्रभावित होते हैं। मानव शरीर द्वारा उत्पन्न नहीं करता, तो विटामिन हमारे शरीर में नहीं बनता, बल्कि एंजाइम, डीएनए, हार्मोन ये सभी शरीर में ही उत्पन्न हो जाता है। अब है अंठावन नंबर, अंठावन नंबर बहुत ही आसान है, इसका आंसर होगा डेनियल सेल। आप देखे भी होंगे इसके पिछले भी वीडियो में, बहुत सारे वीडियो में हम ये बता चुके हैं। उनसठ number C I three C N के अवकरण से प्राप्त होता है, तो इसका आंसर होगा आपका C C two H five N H two. और ये जाना चाहता है किस प्रकार से होता है, तो आप लोग कमेंट अधिक से अधिक कीजिए। और जितने भी Bihar Board के स्टूडेंट हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब इसलिए कर लीजिए क्योंकि आने वाले दिन में आप कंपटीशन के भी क्षेत्र में जुड़ेंगे, तो कंपटीशन के लिए भी जबरदस्त आपका इस चैनल में मिल जाएगा। साठ नंबर सबसे प्रबल अम्ल है, सबसे प्रबल अम्ल है S C L O four. कैसे ये होगा आप लोग ये भी बताइएगा, तो जितना ज़्यादा क्लोरीन होगा मात्रा उसमें उतना ही ज़्यादा प्रबल हो जाएगा। आगे हो जाएगा इकसठ नंबर, इकसठ नंबर में थोड़ा सा क्वेश्चन ही रॉन्ग है। घोल का मोलर सांद्रण की जगह घोल का मोलल सांद्रण अगर होगा तो इसका आंसर होगा डी जीरो पॉइंट फाइव। अगर इसका इस पर हम वीडियो भी बना चुके हैं, आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है, सारा वीडियो को मेरे चैनल में देख लीजिएगा। निम्न अभिक्रिया का प्रमुख प्रतिफल कौन सा है, तो इसका आंसर होगा C C O C L two. और इस पर भी हम, इसका भी हम चैनल में वीडियो बना चुके हैं, सबका लगभग वीडियो बनाए हैं, आप लोग पूरा वीडियो को केमिस्ट्री वाला देख लीजिएगा। आप प्ले लिस्ट में जाइएगा क्लास इलेवन ट्वेल्व, उसमें देख लीजिएगा। यूपेक प्रणाली में एसीटोन का क्या नाम है, तो प्रोपेनॉन। एसीटोन का फॉर्मूला था C I three C O C I three, याद रखिएगा। अभिकारक अणुओं को उत्पादन परिवर्तित होने के लिए आवश्यक न्यूनतम ऊर्जा को क्या कहते हैं, सक्रियण ऊर्जा, जिसको एक्टिवेशन एनर्जी कहते हैं। भौतिक अधिशोषण में लगभग उष्मा उत्सर्जित होती है, तो होगा इसका 20 से 40 किलो जूल पर मोल। अगर यही रासायनिक अधिशोषण बोलता है तो 80 से 240 किलो जूल, याद रखिएगा, किलो जूल पर मोल। एस एन टू अभिक्रिया में निर्माण होता है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, संक्रमण अवस्था का, ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद निम्न में से कौन सा यौगिक जल में विलेय है, तो ये हो जाएगा आपका C H three C H two O H. Carbonyl समूह के कार्बन पर कौन सा परसंकरण होता है, तो होगा option number B S P two. Formaldehyde को एनओएच के विलयन के साथ गर्म करने पर क्या प्राप्त होता है, तो आंसर होगा मिथाइल अल्कोहल। और सत्तर नंबर लास्ट क्वेश्चन, अभिक्रिया C six H five N two C L में एच थ्री ओ प्लस का उत्पाद क्या होगा, तो इसका आंसर होगा फिनॉल, ऑप्शन नंबर बी। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा और आप लोग समझ गए होंगे सारी चीज़ों को। जो जो इंपॉर्टेंट लगे हो वो आप लोग कमेंट क्या कमेंट करके भी बता सकते हैं और साथ ही साथ कॉपी में भी नोट कर सकते हैं। और जब भी कुछ भी पढ़ें एकदम ईमानदारी पूर्वक पढ़ें, क्योंकि एक बार ठान लिया कुछ करने का तो नहीं रुक जाने का। Thank you very much.